जहिन दोस्तों आपका Aviation Engineers चैनल में स्वागत है आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए होने बाला होती खास क्योंकि इस वीडियो में मिलेंगी आपको बहुत सारी जानकारिया जैसे कि लेंडिंग के टाइम पाइलेट कैसे ब्रेक लगाता है कौन कौन से लेंडिंग गेर में ब्रेक होता है और कौन से लेंडिंग गेर में ब्रेक नहीं लगा होता है हवाई जाज का ब्रेक कैसे काम करता है और ये किस चीज़ का बना होता है टेक ओफ के दोरान अगर कोई इमर्जेंसी हो जाए तो पाइलिट कैसे ब्रेक लगाता है या फिर लेंडिंग के टाइम पर हाइट्रोलिक फेल हो जाएं तो पाइलिट कैसे जाज को बोखेगा किस टाइब से ब्रेक लगाएगा इस फ्रंट लेंडिंग गेर को नोस लेंडिंग गेर कहते हैं इसमें कोई ब्रेक नहीं लगा होता है पीछे बाले लेंडिंग गेर को में लेंडिंग गेर कहते हैं इसमें ही ब्रेक लगे होते हैं जो की मल्टीपल डिस्क टाइब के ब्रेक होते हैं और वो कुछ इस टाइप के दिखाई देते हैं ये ब्रेक्स हाइड्रोलिक लिए काम करते हैं बिना हाइड्रोलिक के ये ब्रेक्स नहीं लगाए जा सकते हैं इन ब्रेक का मटेरियल कार्वन मटेरियल होता है ये कार्वन से बने होते हैं ये ब्रेक्स कार्वन के इसलिए बना पिर रोटर लगे होते हैं फिर स्टेटर लगे होते हैं आसान भासा में बोला जाए कि दो स्टेटर के बीच में रोटर लगा होता है रोटर वो पार्ट है जो वील के साथ गूमता है और स्टेटर वो पार्ट है जो नहीं गूमता है अब जानते हैं पाइलेट ब्रेक लगात जाता है कि अगर यह सई तरीके से नहीं दबाया गया तो आपका ब्रेक नहीं लगेगा उसके अलाबा आपका रडर मुमेंट हो जाएगा लेकिन ब्रेक नहीं लगेगा देखिए कुछ इस तरीके से हम इसे दबाते हैं जैसे यह इस तरीके से दब जाता है उसके बात क्या होता है है अपना पिस्टन के पास पहुंच जाता है पिस्टन करत क्या करता है स्टेटर को दबाता है स्टेटर जो प्लेट होती है रोटर प्लेट को दबाती है रोटर प्लेट जब दब जाती है तो फ्रिक्शन की वज़ का सबसे crucial time होता है उसका take off और landing तो मैनिफेक्चर ने पाइलेट का burden कम करने के लिए एक auto braking system लगा दिया मतलब की पाइलेट को landing के time brake लगाने की कोई tension नहीं लेनी है जहाज खुद ही brake लगा लेगा पाइलेट को सिर्फ low और medium में से कोई एक बटन दबा के उसे select कर लेना है low और medium runway की length के हिसाब से select किया जाता है अगर runway लंबा है तो वो पाइलेट low braking system लगाता है अगर runway medium size का है तो medium brake लगाता है साथ में ही spoiler lever को उपर खीच देना है इससे brake और spoiler दोनों ही armed हो जाएंगे जब जैसे ही touchdown होगा पाइलेट thrust lever को forward idle या reverse idle पर लेकर आ जाएगा अपने आप ही spoiler खड़े हो जाएंगे और wheel में brake अपने आप ही लगना चालू हो जाएगा और जहाज safely अपनी जगर पर जाके रूख जाएगा इससे पाइलेट का ध्यान नहीं भटकता और इससे safety feature increase हो जाता है और यह craft safely land करके आराम से ब्रेक लगा लेता है और इसमें anti-skidding function भी मिल जाता है मतलब कि यह craft runway पर फिसलेगा नहीं अब जानते हैं टेक ओफ के टाइम अगर कोई emergency हो जाए तो पाइलेट कैसे ब्रेक लगाता है अगर टेक ओफ के टाइम कोई emergency हो जाए जहाज को रोखने के लिए पाइलेट टेक ओफ से पहले auto break पैनल में max button को press कर देगा साथ में ही spoiler lever को खीच कर उसे आम कर देगा जैसा कि आपने पहले देखा था जब टेक ओफ हो रहा होता है तब thrust lever अपने maximum position पे होता है अगर कोई emergency होई तो पाइलेट thrust lever को idle position पे लेकर आ जाएगा जैसे ही thrust lever अपने idle position पे आएगा सारे spoiler खड़े हो जाएंगे और maximum break अपने आप लग जाएगा और यह craft रुख जाएगा इस case में break में आग भी लग सकती है क्योंकि बहुत जादा heat generate होती है हर case में thrust reverser और spoiler आपके brake को assist करेंगे drag create करकर ताकि यह craft जल्दी रुके अब हम जानेंगे अगर landing के time पे यह craft के hydraulic system फेल हो जाएं तब पाइलेट एक्राफ को रोकने के लिए क्या करता है उस टाइम पे पाइलेट रडर पैडल का यूज करता है फिर एक्राफ में लगा emergency brake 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 को hydraulic pressure supply करता है फाइलेट सिर्फ साथ बार ही रडर पैडल को प्रेस कर सकता है एक्राफ को रोकने के लिए लेकिन साथ बार प्रेस करने जिरूद नहीं बढ़ती एक्राट पहले ही रुख जाता है आपको जानकारिया कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजेगा subscribe कीजेगा और share कीजेगा अगर अच्छा नहीं लगा तो इस वीडियो को dislike कीजेए पर इस ले बने रही है ताकि आपको कई जानकारिया मिल सकें thank you